तैयार? आज फिजिक्स में मचाते हैं। Can the work by kinetic friction on an object be positive? ये सब तो नोट्स के क्वेश्चन है हमारे, चलो बता देते फटाफट। तो जनरली लगता है कि kinetic friction का वर्क नेगेटिव होगा ना, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल में तुम्हें सब कुछ दिख जाएगा ना, ठीक है। तो देखो इस एग्जाम्पल में क्या हो रहा है, पहले तो ग्राउंड, ये ब्लॉक मान लो आगे जा रहा है 10 मीटर पर सेकंड से, ठीक है, चलो है ना। और ये इनिशियली मान लो रेस्ट पे रखा हुआ है, इनिशियली ये भी रेस्ट पे है, ये भी रेस्ट पे है। तो चलो लगाते हैं, ये ग्राउंड है, ये मान लो, अ, ब्लॉक ए और ये ब्लॉक बी बोल दो, कुछ भी बोल दो ना। तो ग्राउंड ब्लॉक ए पे किधर फ्रिक्शन लगाएगा, kinetic friction इधर लगेगा, इसे बोल देते हैं एफ वन। तो ब्लॉक इस पे फ्रिक्शन आगे लगाएगा ग्राउंड पे, एफ वन, न्यूटन का थर्ड लॉ, ये ध्यान रखो ना, बहुत तगड़े कॉन्सेप्ट है सारे के सारे। ग्राउंड ए पे फ्रिक्शन पीछे लगाएगा kinetic friction Newton third law से, ग्राउंड, अ, न्यूटन थर्ड लॉ से ब्लॉक ए ग्राउंड पे आगे लगाएगा, ग्राउंड ब्लॉक ए पे पीछे लगाएगा तो ब्लॉक ग्राउंड ए पे आगे लगाएगा, और दोनों kinetic friction है, के बी लिख देता हूं यहाँ पे, लोग के बी लिख लो, के दोनों ही दोनों kinetic friction है तुम्हारे, ठीक है। चलो तो अब देखो यहीं पे तुम्हें दिख जाएगा work done by, work done on A by ground, ये नीचे वाला जो है उसको ग्राउंड बोल रहे हैं ब्लू कलर से ना, कितना है, इट इज नेगेटिव, क्योंकि इसका डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है और उस पर फोर्स पीछे लग रहा है, तो इस फ्रिक्शन फोर्स का वर्क डन नेगेटिव है। तो यहां पे देखो kinetic friction का वर्क नेगेटिव हो गया, और हमें मैक्सिमम केसेस में यही लगता है कि kinetic friction का वर्क नेगेटिव होता है, है ना, इसलिए ये क्वेश्चन बनाया गया है। तो वर्मा सर ने तुम्हें सोचने पे मजबूर करा है, क्या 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 ये positive या Zero भी हो सकता है kinetic friction का वर्क। तो आंसर तुम्हें इसी क्वेश्चन में मिल गया, आंसर तुम्हें इसी क्वेश्चन में मिल गया। Work done on ground, work done on ground by A कितना है, है ना। तो देखो ग्राउंड पे फोर्स आगे लग रहा है पर ग्राउंड का डिस्प्लेसमेंट Zero है, हम खुद ग्राउंड की फ्रेम में है, तो आंसर इज Zero. वर्क डन एक फ्रेम डिपेंडेंट क्वांटिटी है, वर्क डन एक फ्रेम डिपेंडेंट क्वांटिटी है, तो भाई ग्राउंड का डिस्प्लेसमेंट Zero है, ग्राउंड पे वर्क Zero हो रहा है, तो यहां पे kinetic friction है Zero वर्क कर रहा है। इंडीड जब मैं लिखता हूं, जैसे मैं ये लिख रहा हूं ना, जैसे मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं, तो ये जो, जो, जो भी ये बोर्ड है ना, digital board, digital board pen पे नेगेटिव वर्क कर रहा है, kinetic friction नेगेटिव है ना, डिजिटल बोर्ड इस पेन पे नेगेटिव वर्क कर रहा है, पर ये पेन डिजिटल बोर्ड पे Zero वर्क कर रहा है। तो सबसे अच्छा एग्जांपल तो यही आ गया, kinetic friction का Zero वर्क है ना। हाँ चलो अगला क्वेश्चन है, positive हो सकता है क्या? तो ये भी पॉसिबल है, बिल्कुल हो सकता है। तो देखो क्या होगा, यह इनिशियली रेस्ट पे, तो ए वाला ब्लॉक बी वाले पे kinetic friction आगे लगाएगा, इसको बोल देते हैं एफ के टू, तो न्यूटन थर्ड लॉ से बी वाला ए पे पीछे लगाएगा ना, है ना। तो देखो अब बताओ, और अब देखो kinetic friction आगे लगेगा तो ये आगे मूव करना चालू कर देगा, इसका डिस्प्लेसमेंट आगे होने लगा, लेट से 2 मीटर पर सेकंड से मूव करने लगा थोड़ी देर बाद, कुछ भी है ना। ब्लॉक ओवर ब्लॉक प्रॉब्लम जिन्होंने करी है उनको तो बहुत अच्छे समझ में आएगा ये ना। तो अब देखो क्या हो रहा है, बी वाले पे kinetic friction आगे लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट भी आगे हो रहा है। तो मुझे बताओ, work done on B, on B by A, A ने बी पे कितना वर्क करा, तो ए बी पे वर्क कैसे कर रहा है, इस फ्रिक्शन फोर्स से। सोचो फ्रिक्शन फोर्स भी आगे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट भी आगे हो रहा है, so this is positive guys, इसमें, इसमें वर्क डन positive हो गया।
तो हाँ भाई सब कुछ हो सकता है। Work done frame dependent quantity, it can be positive, it can be negative, it can be zero. तो ये गलत कॉन्सेप्ट है, अगर तुम्हारे दिमाग में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट बना था कि kinetic friction का वर्क सिर्फ नेगेटिव हो सकता है तो वो गलत है। It can be positive, it can be zero, बहुत सारे केसेस में होता है, बहुत सारे केसेस में होता है। तुम बस ढंग से देख नहीं रहे हो, तुम बस ढंग से देख नहीं रहे हो ना। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं फिर फटाक से। Can static friction do non zero work? Again हमारे नोट्स की क्वेश्चन है सारे ना। Can static friction do non zero work on an object? If yes, give an example. देखो अब ये पहले आया क्यों? <coughs> क्योंकि जनरली स्टैटिक फ्रिक्शन के केस में कोई चीज मूव नहीं करती है ना। जैसे ये फोन में ऐसे पकड़ा हूं तो मेरा एम जी साइन थीटा से गिराने की कोशिश कर रहा है, पर ये गिर नहीं रहा फोन क्योंकि स्टैटिक फ्रिक्शन, मेरा हाथ इस पे स्टैटिक फ्रिक्शन लगा रहा है इस डायरेक्शन में, है ना। हाँ, तो स्टैटिक फ्रिक्शन के केस में जनरली डिस्प्लेसमेंट नहीं होता, तो हमको लगता है कि स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क हमेशा Zero होता है। तो तुम्हें सोचने पे मजबूर करा गया, क्या स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क हमेशा Zero होगा या फिर वो नेगेटिव या positive भी हो सकता है? क्या स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क नेगेटिव हो सकता है? क्या स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क positive हो सकता है? तो चलो देखते हैं। Again block over block problem, ये बहुत सारे डाउट क्लियर करती है ना। हाँ, तो देखो इन दोनों की वेलोसिटी सेम है, यहाँ पे इन दोनों ब्लॉक की वेलोसिटी सेम है, दोनों ही ब्लॉक मान लो 10 मीटर पर सेकंड से जा रहे हैं, तो दोनों में रिलेटिव वेलोसिटी Zero है, तो इनके बीच में स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा। अब ये ऐसे भागेंगे ना तो मैं इनका डायग्राम नहीं बना पाऊंगा, मैं अलग बना देता हूं, है ना। तो दोनों के बीच में स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है। मान लो तुम इस ब्लॉक को पकड़ के खींच रहे हो, ये सब अपन ने, अगर तुम्हें यहाँ पे फोर्सेस में डाउट है किसी भी तरीका तो फ्रिक्शन चैप्टर पढ़ो, वहां पे ब्लॉक और ब्लॉक प्रॉब्लम में अपन सब कुछ पढ़ते हैं, सारी चीजें कि डायरेक्शन कैसे होता है। अगर मैं इसको पकड़ के खींच रहा हूं तो बी वाले ब्लॉक पे स्टैटिक फ्रिक्शन आगे लगेगा और ए वाले ब्लॉक पे स्टैटिक फ्रिक्शन पीछे लगेगा, और डिस्प्लेसमेंट दोनों का आगे की तरफ हो रहा है, दोनों का ही डिस्प्लेसमेंट आगे की तरफ हो रहा है। तो ये एक क्वेश्चन तुम्हारे सारे डाउट क्लियर कर देगा स्टैटिक फ्रिक्शन के। तो मुझे बताओ work done on B by A कितना होगा and work done on off नहीं on, work done on, work done on A by B कितना होगा। चलो तो बी पे ए ने कैसे करा ना, तो ए बी पे कौन सा फोर्स लगा रहा है, एफ एस, तो फोर्स भी इधर लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट भी इधर हो रहा है, तो work done is F S into S, मतलब ऑलमोस्ट ओवरऑल इट इज positive. तो यस स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क positive हो सकता है, Zero तो होता ही था, positive भी हो रहा है, है ना। चलो देखते हैं नेगेटिव हो सकता है क्या। तो देखो एक एक एग्जाम्पल सब क्लियर कर देते हैं। Work done on A by B, B A पे कौन सा फोर्स लगा रहा है, ये वाला फोर्स लगा रहा है, फोर्स पीछे लग रहा है और ए का भी डिस्प्लेसमेंट आगे हो रहा है, देखो दोनों आगे जा रहे हैं, पर ए पे ये स्टैटिक फ्रिक्शन पीछे लग रहा है, तो फ्रिक्शन पीछे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट आगे हो रहा है, तो work done is minus F S S, negative हो गया। तो यस आज से ही कॉन्सेप्ट दिमाग में बिठा लो, स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क positive भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, Zero भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, है ना। हाँ।